हेलो फ्रेंड तो आज मैं बनाने वाली हूँ Arabian dessert Lebanese night और कुछ लोग इसे Layali lubnan भी बोलते हैं और काफ़ी सिंपल है, बहुत कम इंग्रेडिएंट से बन भी जाती है तो आप देखते जाओ। तो सबसे पहले तो मैं शुगर सिरप बनाऊँगी तो छोटी कप से मैं एक कप शुगर ले रही हूँ और उसी कप से मैं आधी कप पानी ले रही हूँ। और इसे चलाते रहना जब तक शुगर अच्छे से गल ना जाए अच्छी सी शुगर सिरप तैयार करनी है। एक तार की चाशनी नहीं, जस्ट सिरप टाइप की। देख सकते हो पूरी तरह से चीनी गल गई है और स्पून से जब आप बैक साइड देखो तो पूरी अच्छी से कोट हो जा रही है तो एक अच्छी सी शुगर सिरप तैयार हो चुकी है। अब इसमें मैं फ्लेवर के लिए मैं रोज़ वाटर डाल रही हूँ, बड़ी चम्मच से आधी चम्मच। आपको यदि कुछ अलग फ्लेवर चाहिए तो आप कुछ अलग एसेंस डाल सकते हो, केवड़ा वाटर डाल सकते हो। तो ये सिरप तैयार हो चुकी है, इसे मैं साइड कर देती हूँ और बाद में मैं इसमें पिंक कलर वन ड्रॉप में डालूँगी फूड कलर। तो पहले तो ठंडा होने के लिए मैं साइड छोड़ देती हूँ। अब मैं कढ़ाई चूल्हे के ऊपर चढ़ा रही हूँ और जो कॉफ़ी कप आप देखते हो उससे मैं एक कप भर के मैं सूजी ले रही हूँ, रवा। और रवा को अच्छी से ड्राई रोस्ट करनी है, इसका पूरा जो कच्चापन है उसे दूर करना है, तो बीच बीच में आप चलाते रहिए, छोड़ना तो नहीं है। आपको जब लगने लगे कि रवा अच्छे से पक चुकी है तो आप निकाल लो। तो मेरी ये ड्राई रोस्ट हो चुकी है रवा, तो मैं एक अलग बर्तन में खाली कर लेती हूँ और उसी कढ़ाई को फिर चूल्हे के ऊपर मैं चढ़ा दी हूँ। और उसी कप से, जिस कप से मैंने रवा ली थी उसी कप से मैं तीन कप दूध ले रही हूँ। और दूध में मैं थोड़ा सा इलायची पाउडर डाल रही हूँ। हालांकि पहले भी मैं थोड़ा डाल दी थी, वो वीडियो उस वक्त ऑन नहीं की थी तो फिर से मैं दोबारा डाल दी हूँ। हालांकि कोई बात नहीं, इलायची पाउडर थोड़ी ज़्यादा भी पड़ जाती तो मीठी डिश में तो उसका टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है। तो अब दूध जब तक अच्छे से उबाल नहीं आ जाए तब तक चलाते रहनी है।
दूध में उबाल आ गई तो रवा को डाल देना और थोड़ी थोड़ी डालना। इसमें मैं गलती कर दी थी कि मैं अचानक डाल दी, मुझे ध्यान नहीं रहा। तो इसमें क्या होंगे, गुठलियाँ पड़ जाएँगी। तो देख सकते हो मेरी एक बड़ी साइज़ की गुठली पड़ गई तो उसे मैं अच्छे से जल्दी जल्दी मैं मिक्स कर रही हूँ, क्योंकि दूध गर्म है तो बहुत जल्दी पक जाती है। तो अच्छे से मिलाना है। और इसमें मैं एक चम्मच घी डाल रही हूँ स्वाद के लिए, आप नहीं भी डाल सकते हो। और ऊपर नीचे गाढ़ी होने तक जैसे आप सूजी की खीर बनाते हो, रवा खीर, उस तरह से थोड़ी इस, इसे और थोड़ा ज़्यादा पकाते हैं सेट होने के लिए। देख सकते हो लगभग ड्राई हो रही है। अभी इसमें चीनी भी मैं ऐड करूँगी थोड़ी सी सूखने के बाद। और जिस कप से मैंने रवा ली थी उसी कप से मैं आधी से थोड़ा सा ज़्यादा मैं शुगर डाल रही हूँ। आप जितनी मीठी, यदि आपको थोड़ी कम खानी पसंद है मीठी तो थोड़ा आप कम कर सकते हो, क्योंकि उसके बाद शुगर सिरप भी डलती है तो इसलिए मैं उतना ही डाल रही हूँ। और शुगर डालने के बाद फिर देख सकते हो कि थोड़ी पतली हो गई है, तो अभी और अच्छे से सुखाना है खीर को। तो देख सकते हो लगभग सूखने पर आ गई है, तो अभी चलाते रहनी है। और ये सूख चुकी है। अब इसे मैं एक ग्लास ट्रे में डाल रही हूँ। आप किसी भी स्टील की ट्रे या प्लेट में डाल सकते हो। थोड़ा मैं इक्वल कर लेती हूँ कॉर्नर साइड में। और इसे मैं सेट होने के लिए ट्वेंटी मिनट्स तक मैं फ्रिज में रख दूँगी। अब मैं छोटी वाली कप से जो जिसे मैं शुगर सिरप बनाई थी उसी कप से मैं क्रीम ले रही हूँ एक कप, और इसे अच्छे से व्हिप करना है।
देख सकते हो क्रीम एकदम सेट हो चुकी है। तो इसे भी मैं फ्रिज में रख दूँगी थोड़ी सी सेट होने के लिए और दोनों अच्छे से ठंडी हो चुकी है क्रीम और रवा। तो रवा के ऊपर जो खीर बनाई थी उसके ऊपर डाल देनी है इक्वली। और ये डिश का एक ही फ़ायदा है कि बेकिंग वोकिंग करने के झमेले से आप बच जाओ और सीधा रवा का खीर बनाओ, सेट करो। तो क्रीम देख सकते हो मैं सभी जगह कॉर्नर में जितने भी क्वाली मैं फैला लेती हूँ, फिर एक स्क्रैपर की हेल्प से मैं स्मूथ कर लूँगी ऊपर। देख सकते हो मैं स्क्रैपर की हेल्प से थोड़ी स्मूथ कर ले रही हूँ इक्वली। इसे फिर फ्रिज में रख लेनी है सेट होने के लिए। कम से कम आधे घंटे तक रखनी है। और जो मैंने सिरप बनाया था उसमें मैंने पिंक कलर ऐड की हूँ, वन ड्रॉप। और उसके बाद सबसे पहले तो आप जो भी आपको पसंद है ड्राई फ्रूट्स वो डाल सकते हो। तो मैं पिस्ता कट करके रखी थी, उसे मैं डाल रही हूँ साइड साइड से। और मैं कुछ ड्राई रोज़ पेटल डाल रही हूँ और कुछ ताज़ी फ्रेश रोज़ पेटल डाल रही हूँ, जिससे कलर बहुत अच्छा आता है। जो ड्राई वाली रोज़ रोज़ पेटल है उसकी तो अलग ही खूबसूरती दिख रही है वाइट कलर में। तो सभी को डाल लेनी है और जो मैंने शुगर सिरप तैयार की थी उसे पूरी अच्छे से सभी जगह डालनी। हालाँकि जो ये लेबनीस नाइट जो खाते हैं, जब कट करके सर्व करते हैं तब ऊपर से सिरप डालते हैं, लेकिन मैं साथ में ही डाल दे रही हूँ।
और इसे पूरी मैं सभी को डाल देती हूँ, जिससे क्रीम में भी फ्लेवर अच्छे से आ जाएगा। क्योंकि मैं क्रीम बनाते हुए तो कोई भी मैं फ्लेवर नहीं डाली हूँ। और ये Lebanese night dessert तैयार हो चुकी है। आपको यदि मेरी वीडियो पसंद।